बात ये नहीं है कि फिल्म fighter का box office collection धीमी गति से बढ़ रहा है और धीरे धीरे कलेक्शंस में जंप भी देखा जा रहा है और ये भी तय है कि fighter अपनी लगाई हुई लागत वसूल कर लेगी। पर असली कहानी ये है कि fighter कैसे आसानी से एक हज़ार करोड़ रुपए वर्ल्ड वाइड box office पर कमा सकता था। क्योंकि fighter एक देशभक्ति से भरी फिल्म है जिसमें एक सीधा संदेश हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान को दिया गया है। पिछले साल फिल्म गदर टू ने भी सीधे तौर पर पाकिस्तान को आड़े हाथ लिया था। रिलीज होते ही गदर टू ने box office पर ज़बरदस्त कमाई की और दुनिया भर के box office पर लगभग 700 करोड़ रुपए का लाइफ टाइम collection किया। गदर टू ने अभिनेता सनी देओल की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। तो ये एक वास्तविक परिदृश्य था जहां प्रशंसकों और फिल्म देखने वालों को उम्मीद थी कि fighter hrithik roshan की अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर होगी। आइए box office के इस सस्पेंस से भरे थ्रिलर को परत दर परत खोलते हैं और fighter क्यों सुपर डुपर हिट नहीं हुई ये समझते हैं। कभी-कभी अच्छी फिल्में क्यों नहीं चलती हैं? जिसने भी fighter फिल्म देखी है उनके मन में यही सवाल आ रहा है। fighter के ट्रेलर से लगा था कि ये फिल्म दुनिया भर से ग्रॉस box office collection में कम से कम एक हज़ार करोड़ रुपए की कमाई ज़रूर करेगी। फिल्म रिलीज पर fighter को सकारात्मक समीक्षाओं के साथ ये आंकड़ा हासिल करना बहुत आसान लग रहा था। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि पंद्रह दिन के अंत तक अभी भी fighter की कलेक्शंस 325 करोड़ रुपए पर ही अटका हुआ है, जबकि फिल्म का बजट ही 250 करोड़ है। एक सुपरहिट फिल्म के लिए बुनियादी आवश्यकताएं क्या हैं? एक मनोरंजक कहानी, एक सुपरस्टार अभिनेता, एक खूबसूरत अभिनेत्री, एक प्रतिभाशाली निर्देशक, एक समर्पित लेखक, देशभक्ति से भरे डायलॉग्स, एक प्रसिद्ध निर्माता, एक विश्वसनीय वितरण कंपनी, चार्टबस्टर संगीत और एक आदर्श रिलीज की तारीख। हाल ही में 26 जनवरी को रिलीज हुई फिल्म fighter ने इन सभी चेक बॉक्स पर टिक लगाया था। लेकिन fighter box office खिड़की पर उम्मीद के मुताबिक ब्लॉकबस्टर बिजनेस क्यों नहीं कर पाई? fighter की कहानी में पुलवामा हमलों और भारतीय वायुसेना द्वारा पीओके में बालाकोट पर सर्जिकल हवाई हमलों की एक शक्तिशाली और घटनापूर्ण पृष्ठभूमि है। इंडियन एयर फोर्स का ये बेबाक अंदाज काफ़ी चर्चित रहा, जिस पर हम सभी को बहुत गर्व है।
2019 में release film Uri the surgical strike box office पर सुपर डुपर हिट रहा, जो उरी हमलों के बाद भारतीय सेना द्वारा पीओके में किए गए सर्जिकल स्ट्राइक पर आधारित थी, जिसमें विक्की कौशल मुख्य भूमिका में थे। विक्की कौशल रातों रात स्टार बन गए और फिल्म को ढेरों अवार्ड भी मिले। उरी फिल्म ने लगभग 360 करोड़ रुपए कमाए, जबकि फिल्म महज 25 करोड़ रुपए के बजट पर बनी थी। इसीलिए फैंस से लेकर फिल्म समीक्षकों तक ये उम्मीद था कि जब fighter रिलीज होगी तो बम्पर हिट होगी और सिनेमा घरों में कमाई के मामले में बॉलीवुड को एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ब्लॉकबस्टर फिल्म मिलेगी। लेकिन fighter फिल्म रिलीज के बाद की कहानी बिल्कुल अलग है। फिल्म पठान की सफलता के बाद सिद्धार्थ आनंद ने फिर से एक देशभक्ति फिल्म fighter का निर्देशन किया, जो एक आजमाई हुई और बेहद सफल जॉनर है। पठान ने एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई की थी और शाहरुख खान को सुपरस्टार के रूप में दोबारा लॉन्च किया। सिद्धार्थ आनंद ने fighter जेट पायलट के रोल में hrithik roshan को कास्ट किया, क्योंकि सिद्धार्थ और ऋतिक ने 2019 में सुपरहिट फिल्म वॉर दी थी, जिसने करीब 500 करोड़ रुपए की कमाई की थी। ऐसे में फिल्म इंडस्ट्री और hrithik roshan और siddharth anand के फैंस एक सुपरहिट निर्देशक अभिनेता जोड़ी से चमत्कार की उम्मीद कर रहे थे। फिर भी fighter क्यों बॉक्स ऑफिस पर बड़े कलेक्शन के साथ टेक ऑफ नहीं कर पाई? फिल्म fighter में एयरफोर्स पायलट के किरदार में ऋतिक हैंडसम और सुपर हॉट लगे। एयरफोर्स पायलट की वर्दी ने ऋतिक को और अधिक आकर्षक बना दिया और वो इस फिल्म में अपने ऑल टाइम बेस्ट दिखे। उन्होंने अपने पिच परफेक्ट अभिनय प्रदर्शन से दर्शकों को मंत्रमुग्ध भी किया। जब वो अपने fighter जेट में दुश्मनों का मुकाबला करते हैं तो दर्शक आश्चर्यचकित हो जाते हैं। हम भूल जाते हैं कि ऋतिक सिर्फ एक अभिनेता हैं, न कि एक असली पायलट। ऋतिक का बॉडी लैंग्वेज, रोल के लिए समर्पण भी लाजवाब है। फिल्म में उनकी वजह से शहीद हुई मंगेतर, जो एक हेलीकॉप्टर पायलट थी, बैक स्टोरी में उनके किरदार को एक इमोशनल एंगल देती हैं। फिर ऑफ कोर्स ऋतिक की नायिका के रूप में सुपर हॉट deepika padukone है, जो पहली बार उनके अपोजिट अभिनय कर रही हैं। फिल्म में दीपिका एक हेलीकॉप्टर पायलट की भूमिका में है, जो अनिल कपूर और ऋतिक की एयर ड्रैगन्स नामक विशेष वायुसेना टीम में सहयोगी है, जो कश्मीर घाटी में आतंकवाद का मुकाबला करते हैं।
पायलट के रोल में दीपिका आकर्षक और खूबसूरत लगी। विश्व सिनेमा ने शायद इनसे ज्यादा हॉट पायलट फिल्मी पर्दे पर पहले कभी नहीं देखा होगा। जब भी वो स्क्रीन पर आती हैं, दर्शक उनकी तराशी हुई और हॉट बॉडी देखकर मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। उनकी आंखें हमेशा कुछ कहती हैं। उनके शानदार अभिनय प्रदर्शन से वो एक संपूर्ण पैकेज बन जाती हैं। एक सुपरस्टार हीरो और एक सुपरस्टार हीरोइन ऋतिक और दीपिका की केमिस्ट्री गजब की है। ये हैंडसम ग्रीक गॉड बनाम दक्षिण भारतीय सुंदरी की एक अद्भुत जोड़ी है। फिल्म में ये दोनों ही हॉट और सेक्सी लगे हैं। दोनों के प्यार के बीच छेड़छाड़ वाले सीन इस तरह से फिल्माए गए हैं कि दर्शकों को उनकी स्क्रीन प्रेजेंस बहुत पसंद आती है। ऋतिक और दीपिका फिल्म के गानों में भी बेहद दिलकश और मनमोहक लगे। एंड क्रेडिट्स में गाना इश्क जैसा कुछ में तो दीपिका ने पठान के बेशरम रंग गाने की बराबरी की, लेकिन गाने भी दर्शकों को सिनेमा घरों में नहीं खींच पाए। ये आपके होश उड़ा देता है, खासकर जब आप फिल्म व्यवसाय को अच्छे से समझते हैं। फिल्म एनिमल की ज़बरदस्त सफलता के बाद अनिल कपूर फिल्मों के चुनाव में कोई गलत कदम नहीं उठा रहे हैं। fighter में अनिल कपूर एक बार फिर अहम भूमिका में हैं। वे नई पीढ़ी को प्रेरित करते हैं कि स्क्रीन के लिए अभिनय कैसे किया जाता है। वे मिशन के कमांडिंग ऑफिसर के किरदार में बिल्कुल फिट बैठे हैं। अनिल कपूर 80 और 90 के दशक में एक बड़े फिल्म स्टार थे और उम्मीद थी कि उनके प्रशंसक उन्हें देखने थिएटर में आएंगे, लेकिन अफसोस, उनकी उपस्थिति भी फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर नंबर बढ़ाने में मदद नहीं कर सकी। फिल्म में करण सिंह ग्रोवर और अक्षय ओबेरॉय वायुसेना अधिकारी के रूप में अपनी भूमिका में बहुत अच्छे लगे और उन्होंने ऋतिक और दीपिका का बखूबी साथ निभाया। टेलीविजन सीरियल्स की स्टार संजीदा शेख ने करण सिंह ग्रोवर की पत्नी के रूप में शानदार काम किया। इन सभी अभिनेताओं के टेलीविजन धारावाहिकों और वेब सीरीज में उनके पिछले कामों के कारण उनके अपने फॉलोअर्स हैं, लेकिन ये कलाकार भी दर्शकों को सिनेमाघरों तक नहीं खींच सके। जहां तक फिल्म के संगीत की बात है तो विशाल ददलानी और शेखर रवजियानी ने थिरकाने वाला संगीत दिया है, जो फिल्म की थीम के अनुरूप है। खासकर गाना शेर खुल गए एक जोशीला और गुनगुनाने वाला नंबर था। ये गाना बहुत अच्छे से फिल्माया भी गया है। किसी एक्शन फिल्म के हिसाब से fighter का बैकग्राउंड स्कोर भी बहुत उपयुक्त है।
खासकर वंदे मातरम गाना आपकी देशभक्ति की भावना को छू जाता है। लेकिन अच्छा संगीत भी इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर क्यों नहीं बचा पाया? हवाई लड़ाई से लेकर आमने सामने की लड़ाई तक, जहां ऋतिक पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के बारे में बात करते हैं और भारत के कब्जे वाले पाकिस्तान की चेतावनी देते हैं। ये फिल्म दर्शकों से तालियां बटोरने के क्षणों से भरी हुई है। एक्शन से भरपूर ये डायलॉग्स और एग्रेसिव मूड गदर टू में सनी देओल के किरदार तारा सिंह के पाकिस्तान को सीधे संदेश से मिलता जुलता है। लेकिन ये डायलॉग्स भी फिल्म के फेवर में काम नहीं आए। वायाकॉम 18 स्टूडियोज ने एक व्यापक वितरण योजना बनाई। उन्होंने फिल्म को सफल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी। लेकिन फिल्म fighter कैसे एक भ्रमित स्थिति में आ गई है? एक ऐसी फिल्म जिसमें अच्छी कहानी, अच्छे अभिनेता, अच्छे निर्देशक, अच्छे निर्माता और अच्छी रिलीज डेट हो, वह बॉक्स ऑफिस पर निराशाजनक कमाई की ओर बढ़ती दिख रही है। hrithik roshan के साथ ऐसे पहले फिल्म विक्रम वेधा के साथ हो चुका है। वो भी एक अच्छी फिल्म थी, लेकिन ताज्जुब की बात है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली। इन बातों को किसी आंकड़े से नहीं समझाया जा सकता। कोई नहीं जानता कि दर्शक किसी फिल्म को क्यों पसंद या नापसंद करते हैं। वाकई में हिट फिल्म बनाने का कोई तय फार्मूला नहीं है। एक अभिनेता, एक फिल्म निर्देशक या एक निर्माता और क्या कर सकता है? अच्छी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर चलनी चाहिए, पैसे कमानी चाहिए। इससे फिल्म उद्योग को अच्छा व्यवसाय मिलता है और मनोरंजन व्यवसाय की अर्थव्यवस्था सुचारू रूप से चलती है। हाँ, कभी-कभी एवरेज या बुरी फिल्में भी चल जाती हैं। ये शायद स्टार पावर या उस फिल्म की किस्मत है। लेकिन अच्छी फिल्में चले तो माहौल भी अच्छा होता है और अनुभव भी अच्छा होता है। इससे दूसरे निर्माता, निर्देशक और एक्टर्स को प्रोत्साहन मिलता है कि अच्छी फिल्में बनाएं। तो अगली बार जब आपको पता चले कि फिल्म सकारात्मक और अच्छी है, तो फिल्म थिएटर में ज़रूर देखें। अच्छी फिल्में देखने से सबको आनंद मिलता है। So, see you at the movies.